Hello friends, welcome back to pretty corner. और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा।
और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि गूगा नवमी पे जो है वो गूगा महाराज की पूजा किस तरीके से कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे यहाँ पे जो है किचन में ही ये पूजा की जाती है। तो इस तरीके से मैंने ये थोड़ा सा छींटा दे दिया है दीवार पे और इसे इस तरीके से साफ़ कर लिया है। तो आप भी जिस जगह पे अगर गूगा महाराज की पूजा करें उस जगह पे या तो आप लीप सकते हैं गोबर से, गाय का गोबर मिले तो, और या फिर इस तरीके से सिर्फ छींटा भी दे सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे ये मैंने गूगा महाराज की फ़ोटो रख ली है। अगर आपके पास भी फ़ोटो हो तो आप फ़ोटो रख लीजिएगा, नहीं तो आप छापा भी बना सकते हैं। और उसके बाद ये देखिए काजल से हमारे यहाँ पे सांप बनाए जाते हैं। तो इस तरीके से आप काजल से बना सकते हैं या तो कोयले से बना सकते हैं या जो शाही आती है उससे बना सकते हैं। तो काले रंग से बनाने होते हैं बेसिकली ये सांप हमें, तो ये मैंने काले रंग से बना लिए हैं। और उसके बाद दो सांप हमें हल्दी से बनाने होते हैं। तो इस तरीके से मैं दो हल्दी से सांप बना लूँगी। हमारे यहाँ पे गूगा नवमी की पूजा इसी प्रकार से की जाती है। और अगर आपके पास ये तस्वीर नहीं है तो आप ना कागज़ पे काले रंग के पेन वगैरह से किसी से भी बच्चों से घोड़ा बनवा लीजिएगा और उसको भी आप जो है यहीं पे पेस्ट करके उसकी पूजा कर सकते हैं। या फिर आप इस तरीके से बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाती है गूगा महाराज की ये फ़ोटो, आप ये भी ला के जो है पूजा कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से ये दोनों सांप बना लिए हैं, काजल के भी और हल्दी के भी। और ये देखिए अब मैं गूगा महाराज को इस तरीके से जो है कलावा चढ़ा दूंगी। और उसके बाद हम ये जो हमने सांप बनाए हैं इनके भी आसपास हम थोड़ा थोड़ा सा गुड़ लगा के कलावे में और उसको चिपका देंगे। तो अगर आप गुड़ से चिपकाएंगे ना तो बहुत आराम से चिपक जाते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम इनकी भी पूजा कर लेंगे इस तरीके से। और आपके यहाँ पे पूजा कैसे करते हैं ये भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और अब मैंने हल्का सा छींटा दे दिया है जल का। और उसके बाद ये देखिए अब हम हल्दी से ही जो है तिलक कर देंगे, हमारे गूगा महाराज को करेंगे, घोड़े को करेंगे और ये जो हमने सांप बनाए हैं इनको कर देंगे। इस तरीके से हम सबको जो है हल्दी से टीका कर देंगे। और ये देखिए इस तरीके से आप बहुत आसानी से जो है पूजा कर सकते हैं। और इसकी सामग्री की भी जो वीडियो है वो मैंने चैनल पे डाल दी है, उसे भी ज़रूर देखिएगा। और अब ये हमने ले ली है करसी, गाय के गोबर की करसी। छोटे छोटे से गाय के उपले होते हैं ना, उसको तोड़ के जला लेते हैं और इसी पे जो है भोग दिया जाता है। तो इस पे मैंने थोड़ा सा जो है देसी घी डाल दिया है इस तरीके से। और अब ये देखिए मैंने जोत रख ली है इसके आगे और अब हम जोत जोड़ लेंगे इस तरीके से। तो अब आप देखिए अगर आप भी अच्छे से घी वगैरह डालेंगे इस करसी पे तो अपने आप ही जोत आ जाती है, लेकिन अगर आपकी नहीं आती तो कोई बात नहीं, आप जो है कपूर भी डाल सकते हैं। या अगर आपको ये करसी नहीं मिलती है या आपके आसपास नहीं गो, गोबर वगैरह मिलता तो कोई बात नहीं, आप कपूर पे भी इसका भोग लगा सकते हैं, उस पे भी आप पूजा इसी तरीके से कर सकते हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से हमारी जो है जोत आ गई है भोग लेने के लिए। तो ये देखिए अब हम जो है हमारे ये जो नाग देवता थे उन सबको थोड़ा सा रोली से भी टीका कर लेंगे इस तरीके से। हम गूगा महाराज को टीका करेंगे, घोड़े को टीका करेंगे इस तरीके से। और इसके बाद हमने सबको टीका कर लिया है। और अब ये मैं यहाँ पे जो है भोग लगा दूँगी।
हमारे यहाँ पे अठावड़ी चढ़ाई जाती है, यानी कि आठ छोटी छोटी पूरी और एक बड़ी पूरी। वैसे ये नौ होती हैं टोटल में, लेकिन इसे अठावड़ी कहा जाता है और इस पर गुड़ रख के इसका भोग लगाया जाता है। अगर आपके यहाँ पे खीर, पूरी, चूरमा जो भी बनता होगा, हलवा वगैरह, आप उसका भोग लगा सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से हम एक एक छोटे छोटा सा टुकड़ा सब पूरियों में से तोड़ लेंगे और उस पर गुड़ लगा के गूगा महाराज को इस तरीके से मुँह झूठा करवा देंगे। हमारे सारे जो नाग देवता हैं उनके ऊपर गुड़ चढ़ा देंगे, पूरी चढ़ा देंगे। और ये देखिए अब हमने ये घोड़े के आगे घास चढ़ा दी है हमारी और ये चने की दाल चढ़ा दी है इस तरीके से। और आप भी इसी तरीके से भोग लगा दीजिएगा और उसके बाद जो भी आपके पास फूल वगैरह हों वो आप इस तरीके से चढ़ा दीजिएगा। और इसके बाद हम जो है हमारी दक्षिणा रख देंगे और इस तरीके से हम अपनी दक्षिणा रख देंगे और सिक्का हम हमारी पूरियों पे रखेंगे, भोग पे रखेंगे। और उसके बाद हम जो है जल का छींटा दे देंगे इस तरीके से हमारी अंगारी पे। और इस तरीके से जल का छींटा दे देंगे हम हमारे भोग पे। और उसके बाद ये जो राखी है रक्षाबंधन वाले दिन बांधी जाती है, आपको उस दिन ये राखी खोलनी होती है गोगा नवमी वाले दिन। तो आप अपने घर के सभी मेंबर्स की ये राखी खुलवा लीजिएगा और उसको इन राखियों को जो है हमें गूगा पीर पे चढ़ाना होता है। तो अगर आपके आसपास जो है गूगा पीर का मेला लगता है तो ये गूगा पीर की छड़ी पे बांधी जाती हैं, लेकिन अगर आपके यहाँ पे मेला नहीं लगता है तो ये राखी ले लेंगे हम और ये जो हमने अठावड़ी बनाई है ये ले लेंगे हम। और ये सारी चीज़ें लेके चने की दाल वगैरह लेके हमें जो है गूगा पीर के जहाँ मेले लगते हैं वहाँ या मंदिर में चढ़ा के आना होता है। लेकिन अगर आपके आसपास ये मंदिर और नहीं है, गूगा पीर का मेला नहीं लगता तो कोई बात नहीं, आप इसे बम्बेड़ में चढ़ा सकते हैं, यानी कि सांपों के बिल में चढ़ा सकते हैं। और अगर वो भी नहीं है तो आप इन्हें गाय को दे दीजिए। उसके बाद हम इस तरीके से जो है अपने हाथ जोड़ के क्षमा याचना कर लेंगे यहीं पर गूगा पीर के आगे। और इस तरीके से जो है आप चा ये चने की दाल ले लीजिए और इसे लेके हमें कथा सुननी होती है। तो गूगा पीर की कथा जो है मेरे चैनल पर ऑलरेडी है, आप जाके चेक कर लीजिएगा। यहीं बैठ के आप कथा कर लीजिएगा और उसके बाद इस तरीके से आप चुचकार के फिर उठिएगा। तो इस तरीके से आप चुचकार लीजिएगा अपने पल्ले वगैरह से और इस तरीके से आप भी बहुत आसानी से अपने जो है गूगा पीर की पूजा कर सकते हैं, जोत जोड़ सकते हैं गूगा महाराज की। तो इस तरीके से मैंने आपको बहुत सरल विधि बता दी है और इसकी सामग्री की, इसकी कथा की सबकी वीडियोस आपको चैनल पर मिल जाएंगी। और हमारे हिंदू धर्म से रिलेटेड जितनी भी पाठ पूजा होती हैं उन सब की वीडियोस भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, तो उन्हें भी जाके ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।